दिसंबर 2022 का और जनवरी 2022 में उसकी जो एज थी वो थी सात साल। और सात साल का होने में उसको लगे थे दस से पंद्रह साल। लेकिन सात साल से नौ साल तक पहुँचने में लगे एक साल से भी कम। तो अगले छह महीने में क्या होने वाला है? अगले एक साल में क्या होने वाला है? दो साल में क्या होने वाला है? You can't even imagine in the wildest of your dreams अब ऐसा नहीं है कि ये जो मैंने अभी आपको इमेज दिखाई थी, इसके बाद में सब कुछ ही खत्म हो जाएगा। लेकिन आप ये कह सकते हो 90 परसेंट फोटोग्राफर्स का काम खत्म। सिर्फ़ 10 परसेंट बचेंगे वो जिनके अंदर कुछ ऐसा है जो एआई नहीं कर पा रहा है। ये होना ही है, क्योंकि एक कंपनी के पर्सपेक्टिव से देखो, एक क्लाइंट के पर्सपेक्टिव से देखो, उसको कुछ भी नहीं देना पड़ रहा है, फ्री में काम हो रहा है और अनलिमिटेड सप्लाई है पीछे से। तो क्लाइंट किसको चूज़ करेगा? क्लाइंट बेवकूफ़ है जो जाकर के आठ दस हज़ार रुपए देगा, वो तो फ्री में एक्सेस करेगा। बट इस सच को देख पाने के लिए एक ऐसी नज़र चाहिए जो बिल्कुल ही अनबायस्ड हो और फियरलेस हो। ये नहीं कि डर करके डिनाइल मोड में चले गए। मैंने अपनी इंडस्ट्री में और लोगों से बात करी जो स्टॉक फोटोग्राफी इंडस्ट्री में है, तो सबका यही रिएक्शन था, अरे नहीं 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 एआई में वो बात थोड़ी है, हमारी इमेजेस देखो, ये बढ़िया है, वो बढ़िया है।